अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video. This video is about Capital Smart City और आज के इस वीडियो में आपको दो टॉपिक्स पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। Number one is the master plan of Capital Smart City जो कि आने वाले हफ्ते या दस दिन बाद लॉन्च किया जाएगा according to the management of Capital Smart City. Second is के जो मोटरवे के साथ एडजेसेंट लैंड है, जिस पर अगर आप मोटरवे पर ट्रैवल कर रहे हैं फ्रॉम इस्लामाबाद टू लाहौर, आपकी लेफ्ट साइड पे अप्रॉक्सीमेट 3.5 टू 4 किलोमीटर का एरिया ऐसा है जिस पे स्मार्ट सिटी की तरफ से ब्राउनिंग कर दी गई है। जो एग्जीक्यूटिव टू या ओवरसीज टू या Masterplan में जो भी डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ बनेंगे उसकी लोकेशन बाद में रिवील होगी। बहरहाल आप इसकी इस वक्त स्क्रीन पर दो स्क्रीन देख सकते हैं। लेफ्ट साइड वाली स्क्रीन पर जो है फुटेज ये अराउंड टू मंथ्स पुरानी है, जब मैंने ये टाइम लैप्स जो इस वीडियो के शुरू में मैंने ऐड किए हैं वो रिकॉर्ड किए थे। और राइट साइड पर जो फुटेज है ये है एटीन्थ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, यानी कल की फुटेज है। और इसमें जो आप लेफ्ट साइड और राइट साइड पर कंपैरिजन देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड पे बिल्कुल इनिशियली ब्राउनिंग का काम बिल्कुल नहीं हुआ था और आज की डेट में लेट से आप इटसेल्फ विजिट करते हैं, इसके लिए आपको साइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप मोटरवे पे जहाँ पे मंदवाल ब्रिज आता है उससे अगर आप तकरीबन 500 मीटर पहले से स्टार्ट होती है लेफ्ट साइड ब्राउनिंग और आगे आप एक ब्रिज क्रॉस करते हैं जो आपको पीछे नज़र भी आ रहा होगा राइट साइड की विंडो पे, और उसमें आगे तकरीबन अप्रोक्सीमेट फोर किलोमीटर का एरिया ऐसा है जहाँ पे ये ब्राउनिंग का काम हो गया राइट साइड पे, capital smart city साइड पे। अब आते हैं जी इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक पे जो Masterplan के हवाले से है। Capital Smart City की तरफ से Masterplan इसका ऑफिशियली उसका जो न्यूली Masterplan है, जो इंटर इंटरचेंज का अप्रूवल आया है मोटरवे पॉइंट नंबर 332, 333 उसके दरमियान में जो मंदवाल ब्रिज के आसपास बनता है, उस इंटरचेंज की रीलोकेशन के बाद Capital Smart City की तरफ से overseas district two, executive district two और इवन एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन, जिसके दो ब्लॉक्स छोड़ के बी और सी ब्लॉक छोड़ के बाकी जो ब्लॉक्स हैं उनको रीलोकेट किया जाएगा टुवर्ड्स दिस मोटरवे। क्योंकि अभी मोटरवे का इंटरचेंज जो प्रीवियसली था वो ठलियाँ किलोमीटर से, ठलियाँ इंटरचेंज से कुछ किलोमीटर आगे था। अभी जो अप्रूवल आया जिस इंटरचेंज का, जिसे आप कहते हैं, मैं एक वीडियोस पे ऑलरेडी बना चुका हूँ अप्रूवल के हवाले से, उस अप्रूवल के मुताबिक जो करंट लोकेशन स्मार्ट सिटी के इंटरचेंज की बनती है वो बनती है मंदवाल ब्रिज के पास, और इस पॉइंट से आगे तकरीबन 3.5 किलोमीटर का एरिया ऐसा है जहाँ पे ये आप development इटसेल्फ जाके साइट पे विजिट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे कोई स्ट्रीट्स या इस तरह कोई प्रॉपर लेआउट प्लान इनका नहीं बना, यहाँ पे सिर्फ ब्राउनिंग का काम हुआ है और कुछ जो सिक्योरिटी के लिए रूम्स होते हैं वो बनाए गए हैं, जो इस बात का सबूत है कि ये लैंड Capital Smart City की तरफ से एक्वायर कर ली गई है। नेक्स्ट is के अभी जो डिस्ट्रिक्ट दो जिनकी ऑफिशियल मैपिंग आएगी, जैसे overseas district two and executive district two, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट से हट के जो इंपॉर्टेंट बात है, जो ऑलरेडी बैलेटेड प्लॉट्स हैं एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में, क्योंकि बहुत सारे लोग ये शिकायत करते थे कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में development नहीं हो रही थी, वो इसलिए development रुकी हुई थी क्योंकि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन का मैप भी रिवाइज होने वाला है। सिर्फ बी और बी सी ब्लॉक्स के अलावा तमाम ब्लॉक्स का मैप ऑफिशियली रिवाइज कर दिया जाएगा, यानी कि उन पे जो बैलेटिंग में आपके प्लॉट नंबर्स हैं वो सब कुछ वही रहेंगे, लेकिन उनकी जो लोकेशन है वो चेंज हो जाएगी। लोकेशन से मुराद ये है कि जैसे बी और सी ब्लॉक का मैंने आपको पहले बताया था कि सोसाइटी ने कहा था कि ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी के एंड पे, दो हज़ार बीस के एंड पे बी और सी ब्लॉक का पोजीशन दे देंगे, जो कि बी ब्लॉक का पोजीशन अनाउंस हुआ था I think मई या जून में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, छः महीने बाद लेट हुआ, लेट अनाउंस हुआ था।
और जो बाकी ब्लॉक्स थे उनमें डेवलपमेंट स्टार्ट ही नहीं हुई थी। तो अब एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन के लिए भी उनके जो मेंबर्स हैं उनके लिए खुशखबरी है कि उनके ब्लॉक्स की लोकेशन भी चेंज हो रही हैं। और सबसे बड़ी बात, जो अच्छी बात यह है कि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन की मार्केट पहले से बहुत ज़्यादा, रीसेल मार्केट पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी, क्योंकि एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन में रीसेल में इतनी ज़्यादा मार्केट एक्टिव नहीं थी, बल्कि इनफैक्ट मार्केट नेगेटिव में थी, क्योंकि मार्केट में रिस्पांस नेगेटिव था, क्योंकि एग्जीक्यूटिव तक अभी तक एक्सेस ही नहीं बनी थी। तो अभी एक्सेस के लिए दो पॉइंट्स जो भी रेडी हो रहे हैं, नंबर वन इसके जो इंटरचेंज की लोकेशन है वो रिवील की जाएगी। नंबर टू के जो आप अगर चक्री रोड की साइड से आते हैं, जो ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक में एंटर होते हैं, तो जो इनिशियल मेन रोड है जिसकी विड्थ वन एटी फीट कारपेटेड है और बाकी थ्री हंड्रेड फीट उसकी ओवरऑल विड्थ है, और इस विड्थ रोड के जो कनेक्टिविटी है वो Executive Block बी से मिलती है। Executive Block बी से कनेक्टिविटी मिलने की वजह से Executive Block के ऑफिशियली दोनों एक्सेस होपफुली अगले साल डेढ़ साल में ओपन हो जाएंगे। ओवरऑल जो capital smart city को टाइम मिला हुआ है इंटरचेंज बनाने का वो है दो साल, जिसमें से अप्रॉक्सीमेट दो ढाई महीने तकरीबन गुजर चुकी हैं और अभी तक सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली इंटरचेंज पे काम स्टार्ट नहीं किया गया। मोस्ट प्रोबेबली मैप के लॉन्च होने के बाद इसकी जब सेकंड बैलेटिंग होगी by the end of this year में भी और अर्ली नेक्स्ट ईयर जब भी उसकी बैलेटिंग होगी, जब बाकी ब्लॉक्स की लोकेशन रिवील हो जाएंगी, तो ओवरऑल तमाम स्मार्ट सिटी में जितने भी ब्लॉक्स हैं तमाम ब्लॉक्स की लोकेशन ऑन मैप आ जाएंगी। अभी फॉर द टाइम बीइंग सिर्फ एक ब्लॉक जिसकी आप कह लेंगे डेवलपमेंट हुई है वो है ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन। और मैं पिछले काफ़ी दिनों से अप्रॉक्सीमेट फोर्टी फोर्टी फाइव डेज से मैं वीडियोस नहीं बना सका था due to certain commitment, official commitments. तो अभी मैं आने वाले दिनों में ट्राई करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो, मोस्ट प्रोबेबली एक या दो वीडियो डेली बेस पे, मैं शॉर्ट वीडियो से ही बट ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पोस्ट करने की कोशिश करूँगा, जो साइट पे फोर्टी फोर्टी फाइव डेज़ बाद अगर आप विजिट करते हैं तो आपको जो चेंजेस फील होते हैं उस हवाले से। जब मैंने कल साइट पर विजिट किया था तो उस वक्त ओवरसीज़ वन की डेवलपमेंट काफ़ी तेज़ी से जारी है, जो जी और ये जी एच और इनके जो मेन रोड्स के ब्लॉक हैं। नंबर टू जो harmony park block है उसकी डेवलपमेंट, यानी कि harmony park block की ओवरऑल जो रोड्स का लेआउट है, जो बाकी उनके ओवरऑल चहान डैम की सराउंडिंग में काम हो रहा है, उसकी डेवलपमेंट काफ़ी तेज़ी से जारी है। नंबर थ्री जो Executive Block को कनेक्टिंग ब्रिज है, और नंबर फोर जो मेन फोर हंड्रेड फीट रोड के साथ एक सीवेज की लाइन बन रही है, उस एरिया में काफ़ी डेवलपमेंट हुई है। बट सबसे ज़्यादा फोर्टी फोर्टी फाइव डे बाद जो मैंने डेवलपमेंट देखी है वो ब्लॉक अभी तक लॉन्च नहीं हुआ। I don't know society उसको इतना प्रेफरेंस क्यों दे रही है, बट उस ब्लॉक में डेवलपमेंट मैसिव तरीके से हुई है। मैं इंशाल्लाह उसकी वीडियो पोस्ट करूंगा तो आपको आइडिया हो जाएगा। जहाँ पे capital smart city का हेड ऑफिस करंटली जो कैंप ऑफिस है, साइट पे जो मार्केटिंग ऑफिस है, उसके लेफ्ट साइड पे जो कैपिटल हिल्स का एरिया है, जहाँ पे आने वाले दिनों में गोल्फ कोर्स के जो विलास लॉन्च किए जाएंगे, जो ब्लॉक ए में जिनके मॉडल्स रेडी हो गए हैं, पंद्रह मरला और उसके अलावा I think एक कनाल और दो कनाल के विलास हैं। इस साइज़ के विलास जो हैं जब लॉन्च किए जाए, नाइन पॉइंट थ्री मरला, फिफ्टीन मरला, ट्वेंटी मरला एंड फोर्टी मरला, ये जो विलास गोल्फ कोर्स के अंदर लॉन्च किए जाएंगे, जिस जगह पे ये बनाए जाएंगे, जिसका एरिया का नाम है कैपिटल हिल, उस एरिया में डेवलपमेंट बहुत अच्छे तरीके से हुई है। और उसमें स्ट्रीट्स के अंदर प्रॉपर जो सीवरेज का सिस्टम होता है, ओवरऑल कुछ स्ट्रीट्स में कारपेटिंग और कुछ स्ट्रीट्स में इवन जो ऑप्टिकल फाइबर इन्होंने अपनी तरफ से डालनी है उस पर भी काम हो गया है। और सेकेंडली जो वापडा की तरफ से ऑफिशियली स्मार्ट सिटी को प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर दी गई है, जो एनओसी होने के सबसे बड़ा बेनिफिट है, उस पर भी आपको इंशाल्लाह आने वाले दिनों में दिनों में एक्सप्लेन करूँगा। Well viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, plus nine two three four five double nine double nine double eight one. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।